सद्गुरु श्री ब्रम्भ चैतन्य महाराज गोंदों लेकर इनका प्रवचन चार फरवरी भगवान के नाम में ही वासना का क्षय हम सब जीव वासना में उल्जे हुए हैं, क्योंकि हमारा जन्म ही वासना से हुआ है वासना का मतलब है जो है वो तो रहे ही और अधिकाधिक मिलता रहे हम अभी ऐसी स्थिती में हैं, लेकिन प्रारंभ करना है इसलिए हम ऐसा कहें कि जो है वो तो रहे और जो अधिक मांगना है वो हम परमेशवर से मांगे इसका परिणाम ये होगा कि जो मिला है वो परमेश्वर ने दिया है और अगर नहीं मिला तो इश्वर की इच्छा नहीं है ऐसी समझ भड़ती रहेगी और दाता परमात्मा है ये भावना भी वृद्धिंगत होगी जो है वो भी उसकी इच्छा का फल है ऐसी समझदारी बढ़कर आसकती और बेचैनी कम होगी और आसकती कम होने लगेगी तब मुझे ये चाहिए मुझे वो चाहिए या ये नहीं चाहिए ये सारे भाव घटते रहेंगे वास्नाओं का क्षय होता रहेगा केवल अपने पुरुशार्थ से वास्नाओं के परे जाना असंभव है इसके लिए परमात्मा के प्रती शरण जाने के अलावा कोई उपाय नहीं है योग्य संगती का भी इसके लिए उपयोग हो सकता है यदि किसी बैरागी की संगती में आएंगे तो कपड़ों का प्रेम, कपड़े पहनने का शौक कम होगा और किसी सेठ जी की संगती में आएंगे तो अच्छे-च्छे शौक और बनाव सिंगार की प्रवृत्ती होगी अतह हमें ऐसी संगती में रहना चाहिए जिससे शरणागत होने की भावना बढ़ने में सहायता होगी इश्वर की शरण जाने का या शरणागत होने का मतलब है उसे सर्वस्व समर्पित करके जीवन यापन करना इसका अर्थ है कि हम उपाधी रहित बने इसका तात्परिय ये है कि हमें ऐसे ही साधनों को जुटाना चाहिए या ऐसे ही साधनों के साथ रहना चाहिए जो उपाधी रहित हो ऐसा साधन है भगवान का नामस्मरण करना काल, समय, परिस्थिती, उच नीच भाव, स्त्री पुरुष, विद्वत्ता अनाडिपन, अमीरी गरीबी, स्वास्थ्य, आस्वास्थ्य, आदि कोई बात नामस्मरण में बाधा निर्माण नहीं कर सकती नामस्मरण के लिए कोई साधन या उपकरण भी अनिवार्य नहीं होता है, वो तो हम अपने रदय में निरंतर रख सकते हैं, नामस्मरण में बैरागी के कश्ट नहीं है, वो तो हम कहीं भी, कभी भी साथ में ले जा सकते हैं इसके लिए हमें विशय की आसक्ती, विशय के साथ होने वाली एक रूपता छोड़नी चाहिए. भगवान मेरी साथ हैं, ऐसी श्रद्धा रखने पर वृत्ती विशय के साथ एकात्म नहीं हो पाती. हनुमान जी ने सीता जी को मुद्रिका दी. उसे देखने पर सीता जी को श्री राम चंद्र जी के स्वरूप का स्मरण हुआ. इसी प्रकार हमें भी नाम स्मरण करती समय ईश्वर का ही नेरंतर स्मरण होना चाहिए. भगवान के अनुसंधान में जो बंधाउआ रहता है, मानों उसने काल को पराजित कर दिया है ऐसे लोगों के मन में मृत्यू का डर क्यों होगा? भगवान को सर्वस्व समर्पित करने के कारण उसके मन में वासना क्यों बची रहेगी? और जहां वासना बची नहीं है, वहां मृत्यू का प्रविश नहीं हो पाता वासना नश्ट होने का मतलब है देह बुद्धी नश्ट होना वासनाओं के क्षय में एहम की मृत्यू है और एहम की मृत्यू देखने के लिए हमें भगवान का नामस्मरण निरंतर करना चाहिए ये पूर्ण तया सत्य है कि वासनाओं का क्षय भगवान के नामस्मरण में ही है जान की जीवनस्मरण जै जै राम